सबसे पहला एक बेसिक क्वेश्चन जो आपके सामने CrPC में होता है वो ये तीन स्टेजेस जो CrPC की हैं। एक है आपका इन्वेस्टिगेशन, दूसरा है इंक्वायरी और तीसरा है ट्रायल। अब बेसिक आप देखेंगे डेफिनेशन क्लॉज में सेक्शन 2 में जो डेफिनेशन दी है, I am not talking just about that कि वो पुलिस जब कलेक्शन ऑफ एविडेंस की जो प्रोसेस होती है दैट इज इन्वेस्टिगेशन, मैजिस्ट्रेट या कोर्ट जब करता है तो इंक्वायरी है, और ट्रायल उसके बाद का प्रोसेस। बहुत अच्छे से डेफिनेशन क्लॉज में कुछ डिफाइन नहीं किया है। इसको उस प्रोसेस में जाके समझना पड़ेगा हमें कि इन्वेस्टिगेशन कहाँ शुरू होता है, कहाँ खत्म होता है, इंक्वायरी कहाँ शुरू होती है, कहाँ खत्म होती है, और ट्रायल कहाँ शुरू होके कहाँ खत्म होती है। ठीक है, क्योंकि प्री ट्रायल और पोस्ट ट्रायल भी आपको समझना है। प्री ट्रायल क्या-क्या चीजें हैं और ड्यूरिंग ट्रायल तो आपको समझ में आएगा कि ये ट्रायल का प्रोसीजर है और पोस्ट ट्रायल प्रोसीजर। इस तरीके से ये जो पूरा प्रोसेस है CrPC का, जो कि ये बताता है कि एक केस जब आता है नया और स्टार्ट होता है तो किस तरीके से एक एक स्टेप बाय स्टेप उसमें चीजें होती हैं और कहाँ जाके ये प्रोसेस खत्म होगा, किस तरीके से चीजें होंगी, कहाँ इन्वेस्टिगेशन कहाँ तक चला, इंक्वायरी कहाँ शुरू। तो क्या आपको एक जनरल, मतलब आप सब इधर you are pursuing law और you all are law graduates, तो एक बेसिक आइडिया तो मेरे ख्याल से आप सबको थोड़ा बहुत है इन, अ, चीजों के बारे में। ठीक है, तो एक बेसिक जो रीजनेबल आइडिया है उसके प्रूडेंस पे ही हम फिलहाल बात करेंगे। जो आपका एक, अ, रीजनेबल आपको आइडिया उस पे ही बस बात करेंगे कि किस तरीके से चीजें हो रही हैं। बहुत ज्यादा मैं आपको एकदम, अ, आज ही सारी चीजें कोर में नहीं लेके जाऊंगा, धीरे धीरे it will be a, uh, gradual process कि आप इस सब्जेक्ट के साथ थोड़ा सा फेमिलियर हो जाएं। तो क्या बेसिक क्वेश्चन सबसे पहले की आता है, क्या इन्वेस्टिगेशन, इंक्वायरी और ट्रायल के बीच में एकदम फाइन डिवीजन है कि इन्वेस्टिगेशन यहां शुरू होगा, यहां इन्वेस्टिगेशन खत्म मान लिया जाएगा और इस पर्टिकुलर टाइम पे, अ, इंक्वायरी शुरू होगी और खत्म हो जाएगी और यहां पे ट्रायल होगी और खत्म हो जाएगी, और there may be, uh, an overlapping, और there may be an overlapping. क्या ओवरलैपिंग हो सकती है कोई या नहीं हो सकती ओवरलैपिंग? एकदम क्लियर रहेगा कि भाई ये, अ, इन्वेस्टिगेशन है और यहां खत्म होगा, फिर इंक्वायरी चालू होगी और इंक्वायरी खत्म होने के बाद ही ट्रायल शुरू होगी। क्या ऐसा एक फाइन डिवीजन होगा या there may be a little overlapping कि भाई इंक्वायरी भी चल रही है साथ में इन्वेस्टिगेशन भी चल रहा है, या इन्वेस्टिगेशन चल रहा था तभी इंक्वायरी शुरू हो गई है ना, ट्रायल का प्रोसेस शुरू हुआ और बीच में इन्वेस्टिगेशन या इंक्वायरी फिर हो रही है।
ट्रायल के बीच प्रोसीजर में, ट्रायल के बीच में क्या इन्वेस्टिगेशन भी हो सकता है? ये कुछ चीजें हैं जिनको हम बेसिक आज एक समझेंगे कि ये किस तरीके से होती है। अब इन सारी बातों को, इन सारी चीजों को समझने के लिए आपको एक क्रिमिनल केस का पूरा प्रोसीजर समझना पड़ेगा। मैं कोशिश करूंगा एक स्टोरी के फॉर्म में आपको ये पूरा प्रोसेस समझा पाऊं कि किस तरीके से एक क्रिमिनल केस इंस्टीट्यूट होता है। देखिए, अब थोड़ा बहुत आपने कॉग्निजेंस वगैरह के बारे में पढ़ा होगा कि कॉग्निजेंस क्या होता है। तो मजिस्ट्रेट कॉग्निजेंस लेता है, तीन तरीके से ले सकता है, पुलिस रिपोर्ट पे कॉग्निजेंस ले सकता है, और उसके अलावा कंप्लेंट पे ले सकता है, डायरेक्ट कंप्लेंट मजिस्ट्रेट के पास चला जाता है जिसमें, या फिर खुद के ओन नॉलेज पे। हम उन जो टेक्निकल एस्पेक्ट है उसमें नहीं जाते हैं फिलहाल। एक पुलिस रिपोर्ट पे केस कैसे इंस्टीट्यूट होता है उसके थ्रू हम इस प्रोसेस को समझते हैं। अब ट्रायल में भी अलग अलग है, सेशन कोर्ट की ट्रायल अलग है, है ना, उसके बाद वारंट ट्रायल अलग है और समन ट्रायल अलग है, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है सब में। हम आज वो चीजें बात करेंगे उन चीजों की जो कॉमन है। अब तीनों ट्रायल में कुछ चीजें कॉमन है, एक प्रोसेस सा है जो कॉमन है। हम उस कॉमन या जनरल प्रोसेस के बारे में बात करेंगे ताकि एक जनरल अंडरस्टैंडिंग आपके दिमाग में बैठ जाए कि ये चल क्या रहा है। ऐसे ही एक प्रोसेस होता है अक्यूज्ड के अरेस्ट का। एक अक्यूज जब अरेस्ट होता है, फिर आपको पता है उसे मजिस्ट्रेट के पास ले जाना होता है 24 आवर्स में। ये आप कॉन्स्टिट्यूशन में भी पढ़ चुके हैं, फंडामेंटल राइट भी है, CrPC में भी ये चीज दी हुई है कि 24 आवर्स में उसे मजिस्ट्रेट के पास ले जाना है। अब जिस मजिस्ट्रेट के पास उसे ले जाया जाता है, भले उसके पास ज्यूरिसडिक्शन हो या ना हो, वो फर्दर कस्टडी दे सकता है तो कितने दिन की देगा। वहां पे एक कंफ्यूजन ही होता है, पुलिस कस्टडी या जुडिशियल कस्टडी, दोनों में क्या डिफरेंस है, और कब पुलिस कस्टडी देना है, कब जुडिशियल कस्टडी देना है, किस ड्यूरेशन के लिए देना है। इन सारे बेसिक एलिमेंट्स पे आज का ये लेक्चर कंफाइंड होगा। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम इस प्रोसेस से। कौन सी प्रोसेस हम डिस्कस करने वाले हैं जो एक केस की पूरी प्रोसेस होती है, क्रिमिनल केस कैसे स्टार्ट होता है और क्या इन्वेस्टिगेशन, क्या इंक्वायरी, क्या ट्रायल, तीनों चीजें होती क्या है, कहां शुरू होता है, कहां ये चीज खत्म होती है। ठीक, तो देखिए एक एफआईआर, इसके बाद एक टॉपिक आता है, क्योंकि आपको पता है केस इंस्टीट्यूट जब होता है या स्टार्ट होता है, पुलिस के पास इंफॉर्मेशन आती है, तो नॉर्मली जनरली वो क्या होती है, एफआईआर के फॉर्म में होती है और वहां से पूरा प्रोसेस स्टार्ट होता है। एफआईआर अपने आप में एक सेपरेट टॉपिक है जिसको मैं कल, कल भी आपका डेमो क्लास है CrPC का, कल मैं एफआईआर पूरा इन डिटेल डिस्कस करूंगा कि एफआईआर होता क्या है, कब माना जाएगा, कब नहीं, एविडेंशियरी वैल्यू, एवरीथिंग। कल उससे रिलेटेड पूरा लेक्चर, पूरा लेक्चर कल का एफआईआर पे कंफाइंड होगा। आज हम इन स्टेजेस के बारे में पूरी बात करेंगे, आज एफआईआर पे ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। ठीक है, तो देखिए अब ये जो स्टार्ट होता है प्रोसीजर, मान लीजिए एक ऑफेंस कमिट हुआ किसी प्लेस पे, उसकी इंफॉर्मेशन पुलिस के पास पहुँची, लेट्स से उन्होंने एफआईआर लिख ली। कॉग्निजेबल ऑफेंस की मैं बात कर रहा हूँ, नॉन कॉग्निजेबल पे हम नहीं जा रहे हैं अभी। कॉग्निजेबल ऑफेंस आप सबको पता होगा, कॉग्निजेबल ऑफेंस वो ऑफेंस होते हैं जिनमें पुलिस बिना वारंट के अक्यूज्ड को अरेस्ट कर सकती है और इन्वेस्टिगेशन भी बिना, बिना मैजिस्ट्रेट की परमिशन के स्टार्ट कर सकती है, अगर कॉग्निजेबल केस है तो। आई होप सब लोग बेयर एक्ट लेके बैठे हैं। एक बार बेयर एक्ट में सेक्शन 156 निकाल लीजिए, उसको पढ़ते हैं, फिर मैं आपको उसे एक स्टोरी के फॉर्म में समझा दूँगा। सो सेक्शन 156 देखिए बेयर एक्ट में, police officers power to investigate cognizable case. Any officer in charge of a police station may, without the order of a magistrate, investigate any cognizable case which a court having jurisdiction over the local area within the limits of such station would have power to inquire into or try under the provisions of chapter 13. No proceeding of a police officer in any such case shall at any stage be called in question on the ground that the case was one which such officer was not empowered under this section to investigate. Any magistrate empowered under section 190 may order such an investigation as above mentioned. अब ये जो पूरा सेक्शन है 156, फिलहाल, फिलहाल इसका सबसेक्शन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, सबसेक्शन 1। ठीक है, इस प्रोसेस को समझने के लिए सिर्फ, अ, सबसेक्शन 1 पे आप ध्यान दें कि कोई भी कॉग्निजेबल ऑफेंस की इंफॉर्मेशन अगर पुलिस के पास आती है तो वो बिना मैजिस्ट्रेट की परमिशन के इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। तो यहीं से ये स्टोरी एक्चुअली स्टार्ट होती है। पुलिस के पास इंफॉर्मेशन आई है कि इस जगह पे कॉग्निजेबल ऑफेंस कमिट हुआ है। ठीक, तो अब पहला तो ये, क्योंकि आपने सबसेक्शन 1 पढ़ लिया, आप मुझे ये बताएँ कि क्या कॉग्निजेबल ऑफेंस की इंफॉर्मेशन पुलिस के पास आई है तो क्या मैंडेटरी है इन्वेस्टिगेशन करना या डिस्क्रिशन है, नहीं भी कर सकते हैं? क्या इन्वेस्टिगेशन करना मैंडेटरी है on the part of police? तो भाई डिस्क्रिशन है, ये कहाँ से पता चल रहा है? सबसेक्शन वर्ड में यूज हुए वर्ड से। यहाँ लिखा है any officer in charge of a police station may without the order of a magistrate investigate. He may investigate. ठीक, जरूरी नहीं है कि करना ही है, ही मे इन्वेस्टिगेट। अच्छा देखिए, अब अगर वो इन्वेस्टिगेशन कर रहा है तो आइए 57 पे, 157 procedure for investigation. If from information received or otherwise an officer in charge of a police station has reason to suspect the commission of an offense which he is empowered under section 156 to investigate, underline कर लीजिए, he shall forthwith send a report of the same to a magistrate empowered to take cognizance of such offense upon a police report and shall proceed in person or shall depute one of his subordinate officer.
अब ये जो हो रहा है कि इंफॉर्मेशन आई है कॉग्निजेबल केस की पुलिस ऑफिसर के पास और वो इन्वेस्टिगेट करने जा रहे हैं, उन्हें इन्वेस्टिगेशन करना है उस केस में, तो एक रिपोर्ट बना के वो उस एरिया के जिसके भी ज्यूरिसडिक्शन में वो आते हैं उस एरिया के जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास एक रिपोर्ट भेजेंगे। इस रिपोर्ट को कोई बता सकता है क्या कहते हैं? इंफॉर्मेशन आई है कॉग्निजेबल केस की और ये हमें 56 ने बता दिया है कि परमिशन की जरूरत नहीं है अब आपको। अगर आपके पास इंफॉर्मेशन आ गई है तो आपको परमिशन की जरूरत नहीं है कि आप मजिस्ट्रेट की परमिशन लें इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, आप ऐसे ही कर सकते हैं। लेकिन आपको एक रिपोर्ट भेजनी है कि आपके पास कॉग्निजेबल ऑफेंस की इंफॉर्मेशन आई है, ये रिपोर्ट आपको जरूर भेजनी है। <clears throat> ठीक है। आ, श्रद्धा, ओके, रोमा सेज चालान, Riya says occurrence, all right, so that is occurrence report. ये जो रिपोर्ट है 157 में, that is occurrence report. Occurrence report मतलब किस चीज को रिफ्लेक्ट कर रही है, क्या बता रही है अकरेंस रिपोर्ट? ये occurrence of a cognizable offence का इंटीमेशन है। एक इंटीमेशन रिपोर्ट भी कई जगह इसे बोला जाता है, क्योंकि CrPC ने एज सच कोई टर्म उसके लिए डिफाइन नहीं किया है, तो प्रैक्टिकल पर्पसेस के लिए स्टेट वाइज थोड़ी सी चीजें यहाँ पे डिफर करती हैं। जैसे चार्जशीट कई जगह बोला जाता है, कई जगह चालान, वो अलग स्टेज पे है, ये नहीं है वो चार्जशीट, बिल्कुल इस चीज में कंफ्यूज मत होना, ये चालान नहीं है, ये चार्जशीट नहीं है, ये है अकरेंस रिपोर्ट। ये मेयर एक इंटीमेशन होता है मजिस्ट्रेट के लिए कि भाई इस इस एरिया में ये ये कॉग्निजेबल ऑफेंस हुआ है, उसकी इंफॉर्मेशन आई है। और क्योंकि investigation is a power of police, magistrate उनमें उसमें इंटरफेयर नहीं कर सकता, ये ध्यान रखना। पुलिस के पास अगर कॉग्निजेबल केस की इंफॉर्मेशन आई है, दे मे इन्वेस्टिगेट। क्या मजिस्ट्रेट यहां पे रोक सकता है पुलिस को कि आप इन्वेस्टिगेट मत करिए? क्या रोक सकता है किसी कॉग्निजेबल केस में इन्वेस्टिगेशन करने से मजिस्ट्रेट? नो। ठीक है, वो पावर 156 सबसेक्शन 1 ने दिया है पुलिस को और वो करेंगे। कॉग्निजेबल केस की इंफॉर्मेशन आई है तो उस पे वो इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं, वो उनका डिस्क्रिप्शन है। ठीक, आप बस क्या करेंगे, एक अकरेंस रिपोर्ट मजिस्ट्रेट के पास पहुंचा देंगे कि ऐसा ऐसा हुआ है। तो अब देखिए यहाँ पे, तो सबसे पहले जो स्टार्ट होगी कहानी वो होगी आपकी इंफॉर्मेशन से। इंफॉर्मेशन आई है किस चीज की? कॉग्निजेबल ऑफेंस के कमीशन की। ठीक, इंफॉर्मेशन किसके पास? पुलिस के पास। अब क्योंकि कॉग्निजेबल ऑफेंस है तो पुलिस इन्वेस्टिगेट करेगी, लेकिन एक इनको क्या करना होता है यहां पे, अकरेंस रिपोर्ट।
अकरेंस रिपोर्ट एक भेजनी है मजिस्ट्रेट को, जिसका जिक्र सेक्शन 157 में है कि एक कॉग्निजेबल ऑफेंस कमिट हुआ, इस बात का इंटीमेशन आप दें मजिस्ट्रेट को और इन्वेस्टिगेशन तो आप करिए। अब इन्वेस्टिगेशन करने के बाद यहां क्या है, अब अकरेंस रिपोर्ट है और इन्वेस्टिगेट तो ये कर ही रहे हैं, इन्वेस्टिगेशन हमेशा पुलिस करती है। इन्वेस्टिगेशन जब इनका कंप्लीट होता है तो फिर ये एक रिपोर्ट बना के मजिस्ट्रेट के पास भेजते हैं। वो अकरेंस रिपोर्ट थी सिर्फ, सिर्फ इंटीमेशन के लिए। अब इन्होंने क्या किया, जब पूरा इन्वेस्टिगेशन किया, एविडेंसेस सारे जुटाए, उसके बाद फाइनली ये रिपोर्ट अपनी सबमिट करते हैं जो CrPC में 173 में दी हुई है पुलिस रिपोर्ट। ठीक, तो सबसे पहले क्या होगा, एक ऑफेंस कमिट होगा, उसकी इंफॉर्मेशन आएगी पुलिस के पास। अगर वो कॉग्निजेबल ऑफेंस है तो पुलिस एक अकरेंस रिपोर्ट पहले मजिस्ट्रेट के पास भेजेगी कि ऐसा ऐसा यहां पे हुआ और अपना इन्वेस्टिगेशन चालू कर देगी। इन्वेस्टिगेशन जब कंप्लीट होगा तो फिर एक रिपोर्ट बना के मजिस्ट्रेट को देंगे। इस रिपोर्ट को क्या कहते हैं? चार्जशीट। एग्जैक्टली। तो जब इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होगा फिर एक पुलिस रिपोर्ट आएगी। ये जो पुलिस रिपोर्ट होगी ये क्या होगी, या तो ये चार्जशीट होगी, या तो ये चार्जशीट होगी, या फिर ये क्या होगी, क्लोजर रिपोर्ट, करेक्ट, या फिर ये होगी क्लोजर रिपोर्ट, चार्जशीट या क्लोजर रिपोर्ट। देखिए भाई, अ, पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन किया है एक केस में, तो अगर उन्हें सफिशिएंट एविडेंस मिलते हैं किसी अक्यूज्ड के अगेंस्ट, अब इसी के बीच में अरेस्ट वरेस्ट सब हो रहा है, वो एक अलग कहानी है, उसको मैं इसके बाद बताऊंगा। तो अगर पुलिस को पूरा इन्वेस्टिगेशन करने के बाद कोई सब्सटेंशियल एविडेंसेस मिलते हैं अक्यूज्ड के अगेंस्ट, तो क्या करेंगे वो उस अक्यूज्ड के अगेंस्ट चार्जशीट फाइल करेंगे, अगर आपको एविडेंस मिलते हैं तो। अगर आपको एविडेंसेस नहीं मिलते हैं, लगता है अक्यूज ने कुछ नहीं किया, ऐसे केस में क्या फाइल होगी, क्लोजर रिपोर्ट। अगर एविडेंसेस सफिशिएंट नहीं है उस केस में फाइल होगा क्लोजर। इसी को कहते हैं पुलिस रिपोर्ट। अब पुलिस रिपोर्ट दोनों में से कोई भी हो सकती है, 173 में यही दिया हुआ है, इसी पुलिस रिपोर्ट की बात है सेक्शन 173 ऑफ CrPC में। ठीक, तो यहां तक कहानी क्लियर है आपको। सबसे पहले इंफॉर्मेशन आएगी पुलिस के पास कॉग्निजेबल ऑफेंस कमिट होने की, अकरेंस रिपोर्ट एक सेंड करेंगे मजिस्ट्रेट के पास और अपना इन्वेस्टिगेशन चालू करेंगे। अब इन्वेस्टिगेशन में दो चीजें हैं कंप्लीट होने के बाद, या तो एविडेंसेस होंगे अक्यूज के अगेंस्ट या तो नहीं होंगे। हैं अगर तो चार्जशीट, नहीं है तो क्लोजर। इसी चार्जशीट को चालान भी कहते हैं।
इसी चार्जशीट को चालान भी कहते हैं, ठीक है। या फिर आपकी क्लोजर रिपोर्ट सबमिट हो जाएगी। अब देखिए क्लोजर रिपोर्ट सबमिट मतलब केस खत्म, उस अक्यूज के अगेंस्ट तो केस खत्म। अच्छा, एक सवाल ये यहाँ पे आता है कि क्या सेम केस में क्लोजर रिपोर्ट और चार्जशीट दोनों फाइल हो सकती है? क्या एक केस में क्लोजर रिपोर्ट और चार्जशीट दोनों फाइल हो सकती हैं? बताएँ भाई कुछ। Anmol says no, Saril says yes. बाकी लोग क्या लगता है आपको एक ही केस में क्लोजर रिपोर्ट और चार्जशीट दोनों फाइल हो सकती हैं? बिल्कुल हो सकती हैं, अगर डिफरेंट ऑफेंडर्स हैं, एक के मान लीजिए डिफरेंट अक्यूज्ड हैं भाई, एक के अगेंस्ट एविडेंस नहीं मिले तो उसके लिए क्लोजर रिपोर्ट, जिसके अगेंस्ट मिले उसके अगेंस्ट चार्जशीट, उसके लिए चार्जशीट फाइल हो जाएगी। तो एक ही केस में दोनों हो सकते हैं where there are more than one accused, ठीक है ना, कि एक के लिए चार्जशीट फाइल कर देंगे, एक के लिए closure report. So where when there are more than one accused, उस केस में बिल्कुल हो सकता है। तो ये होगा, पुलिस रिपोर्ट पहुंचेगी मजिस्ट्रेट के पास इन्वेस्टिगेशन के बाद। ये तो अकरेंस रिपोर्ट थी, ये अलग कहानी थी, ठीक। अब यहाँ जब पुलिस रिपोर्ट पहुँची और वो क्लोजर रिपोर्ट नहीं है, देखिए क्लोजर रिपोर्ट है तब तो कहानी खत्म केस की वहाँ पे फॉर द टाइम बीइंग, लेकिन अगर वो चार्जशीट है तो अब इस पे मैजिस्ट्रेट लेता है कॉग्निजेंस, जो सेक्शन 190 में दिया है कॉग्निजेंस, इस पुलिस रिपोर्ट पे वो कॉग्निजेंस लेता है, बेसिकली चार्जशीट पे वो कॉग्निजेंस लेगा। कॉग्निजेंस लेने का मतलब क्या है? <clears throat> कॉग्निजेंस लेने का मतलब क्या है इन जनरल आप बता सकते हैं? Judicial notice. Cognizance is basically judicial notice of a case. Official capacity में वो उस चीज को एक्नॉलेज करता है, उसका नॉलेज होना कि ये ये केस है, और वो नॉलेज किसके थ्रू हो रहा है, इस रिपोर्ट के थ्रू। यहाँ पे तो चार्जशीट के थ्रू या पुलिस रिपोर्ट के थ्रू वो कॉग्निजेंस लेता है मजिस्ट्रेट। सो नेक्स्ट यहाँ से क्या होगा अब, कॉग्निजेंस। कॉग्निजेंस लेगा मजिस्ट्रेट, ठीक। कॉग्निजेंस लेने का मतलब जुडिशियल नोटिस उस बात का कि ये ये चीज हुई है, ये अक्यूज्ड है, इसके अगेंस्ट ये चार्जेस हैं और ये चार्जशीट फाइल हुई है और एविडेंस, ठीक। अब कॉग्निजेंस लेता है मजिस्ट्रेट किसी पर्टिकुलर केस में, मतलब वो उस चीज का जुडिशियल नोटिस ले लेता है, और यहाँ से अब वो प्रोसीडिंग का अगला पार्ट स्टार्ट करेगा इसके बाद।
ठीक, अब वो चाहे तो खुद इंक्वायरी करे केस में कुछ, तो जब वो खुद करेगा तो वो मजिस्ट्रेट का पार्ट हो गया। माइंड अप्लाई करेगा कि कॉग्निजेंस, देखिए कॉग्निजेंस से पहले भी जैसे ही पुलिस रिपोर्ट आएगी तो वो ये माइंड अप्लाई करेगा कि इस चीज का कॉग्निजेंस लेना है या नहीं। सीधे कॉग्निजेंस ले ले या लेना है ऐसा जरूरी तो नहीं है। मजिस्ट्रेट के पार्ट पे भी कॉग्निजेंस लेना है या नहीं लेना है वो डिपेंड करेगा चार्जशीट कितनी स्ट्रांग है पुलिस की, किस तरीके की चार्जशीट पुलिस ने बनाई है, कितनी स्ट्रांग चार्जशीट बनाई है, कितने एविडेंसेस हैं, इस पर डिपेंड करेगा कि मजिस्ट्रेट कॉग्निजेंस लेगा या नहीं लेगा। तो जुडिशियल माइंड तो कॉग्निजेंस के पहले ही अप्लाई कर दिया उसने कि इस केस में कॉग्निजेंस लेना है या नहीं लेना है, यहीं अप्लाई हो गया जुडिशियल माइंड, पहले ही कॉग्निजेंस से पहले ही जुडिशियल माइंड अप्लाई हो गया। जुडिशियल माइंड लगा के ही तो उसने ये देखा कि इस केस में कॉग्निजेंस लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। अगर मान लीजिए वो कॉग्निजेंस लेता है तो फिर कॉग्निजेंस होगा, और कॉग्निजेंस के बाद फिर जो एक सब्सटैंशियल प्रोसेस है वो है issue of process. Issue of process, issue of process का बेसिकली मतलब होता है समन और वारंट भेजना। तो अब जो भी है इसमें अक्यूज्ड हैं तो उसके लिए भी वारंट जाएगा कि उसको कोर्ट में लेके आए। बाकी जो list of witness witness file होगी, प्रोसिक्यूशन पहले लिस्ट ऑफ विटनेस फाइल करेगा। देखिए केस शुरू कौन करता है? प्रोसिक्यूशन, क्योंकि क्रिमिनल सिस्टम जो है उसमें बर्डन ऑफ प्रूफ हमेशा प्रोसिक्यूशन के ऊपर होता है। सो केस स्टार्ट जो होता है वो प्रोसिक्यूशन करता है। कॉग्निजेंस जब लेगा मजिस्ट्रेट उसके बाद करेगा issue of process. Issue of process basically होता क्या है? समन या वारंट इशू करना। तो जो अक्यूज्ड है उसके अगेंस्ट वारंट इशू करके उसको बुलाएँगे। लिस्ट ऑफ विटनेस जो प्रोसिक्यूशन फाइल करता है उन विटनेसेस को समन जाएगा कि आपको इस इस दिन पे इतने बजे कोर्ट में प्रेजेंट होना है। This is basically issue of process. तो ये इशू ऑफ प्रोसेस होगा। इशू ऑफ प्रोसेस में के बाद सब लोग एक जो डेट डिसाइडेड है, जो भी इशू ऑफ प्रोसेस में जो भी समन में वारंट में स्पेसिफिक डेट टाइम दिया है, उस दिन सब कोर्ट में आएँगे। अब जब कोर्ट में आते हैं तो फिर यहाँ पे स्टार्ट होगा प्रोसेस। अब अब जब कोर्ट में आ जाएँगे तो फिर कोर्ट में केस स्टार्ट कौन करेगा? वहाँ पे पहली चीज जो होगी वो कौन प्रेजेंट करेगा? तो प्रोसिक्यूशन। सो जब कोर्ट में डेट ऑफ हियरिंग पे सब लोग मौजूद होंगे, प्रोसिक्यूशन केस ओपन करता है हमेशा। केस ओपन करने में वो क्या करेंगे? चार्जेस बताएँगे क्या-क्या लगाए हैं चार्जशीट में उन्होंने, पुलिस ने क्या-क्या चार्जेस लगाए हैं वो पूरे बताएँगे, और साथ में प्रोसिक्यूशन ये बताता है क्या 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 एविडेंस है उनके पास। ठीक, दे स्टेट दी एविडेंस। देखिए यहाँ पे कोई एनालाइज नहीं हो रहा है, कोई एग्जामिनेशन नहीं हो रहा है एविडेंस का, they just state the evidence. ठीक है, open the case, and state the evidence कि भाई एविडेंसेस क्या-क्या हैं हमारे पास, केस हम लेके आए हैं तो क्या एविडेंस है हमारे पास। अब जब ये हो जाता है, वो प्रोसिक्यूशन अपना बता देता है कि ये ये केस है, ये चार्जेस हमने अक्यूज्ड के अगेंस्ट लगाए हैं और इसके पीछे हमारे पास ये एविडेंसेस हैं, पूरे इन्वेस्टिगेशन में जो हमने फाइंड आउट किया वो ये ये हमारे पास एविडेंस है। अब प्राइमा फेसी कोर्ट उसको देखेगा जो केस इन्होंने रखा है प्रोसिक्यूशन ने, जो एविडेंस वो स्टेट कर रहे हैं, यहाँ पे कोर्ट देखता है कि वो कितने उनमें सब्सटेंस है। अगर प्राइमा फेसी कोई केस लगता है तो फर्दर प्रोसीडिंग होगी, या फिर हर ट्रायल में तीनों तरीके की जो ट्रायल दी हुई है हर ट्रायल में इसके बाद डिसमिसल होता है केस का। कोर्ट को अगर प्राइमा फेसी कोई अच्छा केस या सब्सटैंटिव केस नहीं दिखता है अक्यूज के अगेंस्ट तो वो क्या करते हैं यहाँ पे डिसमिसल कर देते हैं, केस डिसमिस हो जाता है यहाँ। और अगर उन्हें कोई सब्सटेंस लगता है कि नहीं वाकई केस में दम है, पहले प्राइमा फेसी जो, जो भी इन्होंने एविडेंसेस बताए हैं प्रोसिक्यूशन ने वो हैं सुनने लायक, ऐसा लगता है, तो फिर वो आगे बढ़ते हैं। इससे आगे की प्रोसेस तभी शुरू होगी अगर ये डिसमिसल नहीं होगा तो। तो अगर डिसमिसल नहीं हुआ तो फिर होगा फ्रेमिंग ऑफ चार्ज, फिर कोर्ट चार्ज फ्रेम करेगा against the accused. Charge frame करने के बाद कोर्ट अक्यूज से पूछता है डू यू प्लीड गिल्टी, और अगर अक्यूज्ड गिल्टी प्लीड करता है तो वहीं कन्विक्शन, अगर गिल्टी प्लीड नहीं करता है तो फिर एविडेंसेस डिटेल में लिए जाते हैं, उनका एग्जामिनेशन होता है। इस प्रोसेस को मैं फिर से थोड़ा सा नीट एंड क्लीन आपके लिए बना देता हूं जो पूरा हमने डिस्कस किया, क्योंकि यहीं से आपको निकालना है कि क्या इन्वेस्टिगेशन, क्या इंक्वायरी और क्या ट्रायल। अभी ये कोई डिवीजन नहीं था जो मैंने आपको बताया एज सच, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है, हमने क्या डिस्कस किया यहां, सबसे पहले इंफॉर्मेशन, कॉग्निजेबल केस की इंफॉर्मेशन आती है पुलिस के पास। इंफॉर्मेशन आने के बाद सेकंड चीज जो ये करते हैं पुलिस ऑफिसर, वो करेगा अकरेंस रिपोर्ट भेजेगा मैजिस्ट्रेट को अपने एरिया के। ये सिर्फ बताने के लिए होता है कि ऐसा ऐसा कॉग्निजेबल ऑफेंस हुआ है और उसकी इंफॉर्मेशन आई है। अकरेंस रिपोर्ट के बाद इन्वेस्टिगेशन तो ये कर ही रही है पुलिस अपना। इन्वेस्टिगेशन जब कंप्लीट होगा तो फिर यहाँ पे आएगा या तो चार्जशीट या फिर क्लोजर रिपोर्ट, जो मैंने आपको कहानी बताई। सफिशिएंट एविडेंस है तो चार्जशीट, नहीं है तो क्लोजर रिपोर्ट, दोनों में से कोई एक चीज आएगी। चार्जशीट अगर है तो फिर मैजिस्ट्रेट कॉग्निजेंस ले सकता है। पहले वो जुडिशियल माइंड लगा के, अ, देखता है कि कॉग्निजेंस लेना है या नहीं, तो ये डिपेंड करेगा कॉग्निजेंस लेना है या नहीं। कॉग्निजेंस लेने के बाद मैजिस्ट्रेट जो करता है वो करता है फिर court issue of process. Issue of process का मतलब क्या होता है? वारंट और समन। वारंट और समन्स इशू करेगा, अक्यूज को बुलाएगा, विटनेस को बुलाएगा, डेट फिक्स होगी, उस दिन उस समय बुलाया जाएगा सबको कोर्ट में। अब यहाँ से फिर कोर्ट के अंदर प्रोसेस चालू हो गया। तो कोर्ट के अंदर फिर क्या चल रहा है आपका? सेवन। जब सब लोग आ गए तो ओपनिंग ऑफ केस। कौन ओपन करेगा केस? जैसा मैंने आपको बताया, प्रोसिक्यूशन ओपन करेगा केस, ठीक। लिस्ट ऑफ विटनेस देगा और केस ओपन करेगा। जो जो भी चार्जेस उन्हें, उन्होंने लगाए हैं वो बताएगा कि अक्यूज के अगेंस्ट क्या-क्या चार्जेस लगाए हैं, और अपने एविडेंस स्टेट करेंगे यहाँ पे क्या-क्या हमारे पास एविडेंस है। अब इनको प्राइमा फेसी देखने के बाद कोर्ट एक काम कर सकता है कि डिसमिस कर सकता है केस। डिसमिसल हो सकता है यहाँ केस का। अगर प्राइमा फेसी कोर्ट को कोई केस नहीं लगता है, लगता फालतू प्रोसिक्यूशन ले आया है, पुलिस फालतू फंसा रही है अक्यूज्ड को, ऐसा अगर उन्हें लगता है तो केस यहीं डिसमिसल हो जाएगा। ये तीनों में है, चाहे आप सेशन ट्रायल देखिए, वारंट देखिए, चाहे समन देखिए, तो डिसमिसल हो सकता है। अगर डिसमिस नहीं करते हैं तो फिर अब होता है formal charge framing, framing of charge, ये फॉर्मल प्रोसेस है। उसके बाद अब कोर्ट फ्रेम करता है चार्ज, प्राइमा फेसी एविडेंस लेने के बाद फ्रेमिंग ऑफ चार्जेस कौन करेगा? कोर्ट या मजिस्ट्रेट अक्यूज्ड के अगेंस्ट चार्जेस फ्रेम करेगा। और इसके बाद चार्ज फ्रेम करने के बाद अक्यूज से पूछा जाता है, do you plead guilty for these charges? अगर वो गिल्टी प्लीड करता है तो यही कन्विक्शन, और अगर वो गिल्टी प्लीड नहीं करता है तो फिर आगे प्रोसेस बढ़ेगा। सो, यहाँ पे फ्रेमिंग ऑफ चार्जेस के बाद होगा प्ली ऑफ गिल्ट, और अगर होता है तो या तो कन्विक्शन होगा इसमें, अगर वो गिल्टी प्लीड कर देगा तो कन्विक्शन कर सकता है, या फिर अगर वो गिल्टी प्लीड नहीं करता है तो फर्दर प्रोसेस होगा। अब इस फर्दर प्रोसेस में आगे क्या होगा, गिल्टी प्लीड नहीं करता है तो फिर लिए जाएँगे एविडेंस ऑफ प्रोसिक्यूशन।
क्योंकि प्र-, पहले तो भाई केस किसको स्टैब्लिश करना है, प्रोसिक्यूशन को स्टैब्लिश करना है अगेंस्ट द अक्यूज्ड। तो अगर यहाँ पे कन्विक्शन नहीं होता है, वो गिल्टी प्लीड नहीं करता अक्यूज, तो अब इन डिटेल पूरा वो चालू होगा ट्रायल का प्रोसेस इन डिटेल, कि अब एक एक विटनेस को एग्जामिन करेंगे, जो भी, अ, एविडेंसेस हैं प्रोसिक्यूशन के बाद वो सारे डेट फिक्स होगी पहले, उस दिन पे प्रोसिक्यूशन अपने सारे एविडेंस लाएगा, उसका एग्जामिनेशन होगा, उसके बाद फिर डिफेंस को चार चांस दिया जाएगा अक्यूज्ड को, आप अब अपने सारे एविडेंसेस लाओ, उसका एनाल-, उसको एनालाइज किया जाएगा, उसके बाद फाइनली हियरिंग के बाद कन्विक्शन या एक्विटल होगा, और उसके बाद एक हियरिंग होगी। अगर मान लीजिए कन्विक्शन होता है तो एक हियरिंग होती है सेंटेंस पे कि कितना सेंटेंस देना है, कितना पनिशमेंट देना है कन्विक्शन के केस में, so that will be sentence on hearing. इसके अलावा और भी इसके बाद चीजें हैं, जैसे मान लीजिए कन्विक्शन है, सेशन कोर्ट ने डेथ पेनल्टी दे दी तो it is subject to confirmation by the high court. ये सब अभी ट्रायल का ही प्रोसेस है। अब इस पॉइंट्स को जो आपने यहाँ पे देख लिया है कि इस, इस तरीके से एक केस आगे बढ़ता है, इसमें ट्रायल कहाँ से शुरू हो रही है, कोई बता सकता है ट्रायल कहाँ से शुरू हो रही है इसमें? ट्रायल, ट्रायल कहाँ शुरू हो रही है? सेवन, ओपनिंग ऑफ केस पे। और कोई? और कोई? फ्रेमिंग ऑफ चार्ज, कॉग्निजेंस, सबके अलग-अलग आंसर्स हैं भाई। फ्रेमिंग ऑफ चार्ज भी कह रहे हैं कुछ लोग, formal charge framing, all right. Issue of process, when magistrate issue process, all right. अच्छा, बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि इशू ऑफ प्रोसेस पे एक्चुअली ट्रायल स्टार्ट हो रही है। ये कॉमन आंसर है जो दिया है आप लोगों ने, इशू ऑफ प्रोसेस। कुछ को कॉग्निजेंस पे भी लग रहा है। तो फिर अगर आपको लग रहा है इशू ऑफ प्रोसेस या कॉग्निजेंस पे है, तो फिर, अ, इंक्वायरी कहाँ हुई इसमें? इंक्वायरी क्या है? आफ्टर प्लीड नॉट गिल्टी। देखिए, जो ट्रांजिशन स्टेज है वो है फ्रेमिंग ऑफ चार्ज। ये जो फ्रेमिंग ऑफ चार्ज है ना, ये एक्चुअली एक ट्रांजिशन स्टेज है।
चार्ज फ्रेमिंग जैसे ही ओवर होती है, फॉर्मल चार्ज फ्रेमिंग कोर्ट जैसे ही करता है, उसके बाद ही ट्रायल शुरू होती है। यहां से फ्रेमिंग ऑफ चार्ज कंप्लीट होने के बाद, ये ध्यान रखिएगा, चार्ज फ्रेमिंग कंप्लीट होने के बाद ट्रायल एक्चुअली स्टार्ट होती है। अब अक्यूज से पूछा जाता है वेदर ही प्लीड्स गिल्टी और नॉट। अब अगर वो गिल्टी प्लीड करेगा तो कन्विक्शन हो जाएगा, नहीं प्लीड करेगा तो आगे का प्रोसेस चलेगा कि सबके एविडेंस बुलाएंगे, एग्जामिनेशन, ये पूरा कंप्लीट प्रोसेस फिर आपका स्टार्ट होगा। यहां से एक्चुअली ट्रायल स्टार्ट होती है। कहां तक चलती है ये? कन्विक्शन एक्विटल के बाद सेंटेंस पे जो हियरिंग होती है वो भी ट्रायल का पार्ट है। उसके बाद अगर कंफर्मेशन के लिए जाना है वो भी ट्रायल का ही पार्ट है, ध्यान रखिएगा। अपील वपील अलग है, वो पोस्ट ट्रायल प्रोसेस है। लेकिन अगर कन्विक्शन के कंफर्मेशन तक जाना है हाई कोर्ट तक, वो सब इसका पार्ट है, वो सब ट्रायल का पार्ट है। तो ये जो फ्रेमिंग ऑफ चार्ज जैसे ही ओवर होता है वहां एक्चुअली ट्रायल स्टार्ट होता है। अब ये हो गई लास्ट स्टेज। देखिए थोड़ी सी, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन और इंक्वायरी में ओवरलैपिंग हो सकती है, ऐसा नहीं है कि एक बार इन्वेस्टिगेशन खत्म हुआ तो बाद में कभी नहीं होगा, आगे नहीं हो सकता, ठीक। इसीलिए मैं पहले ट्रायल मैंने आपको बता दिया कि कहां से स्टार्ट होता है। अब अपन देखते हैं इन्वेस्टिगेशन। तो देखिए इन्वेस्टिगेशन शुरू तो यही हो जाता है इंफॉर्मेशन मिलने के बाद। इंफॉर्मेशन मिली वहीं से फिर इन्वेस्टिगेशन चालू। इन्वेस्टिगेशन कहां खत्म होता है फॉर्मली या जनरली इन्वेस्टिगेशन कहां खत्म होता है इस प्रोसेस में बताइए। जनरली इन्वेस्टिगेशन कहां खत्म होता है? आफ्टर फाइलिंग ऑफ चालान 4, यस, दिस चार्जशीट फाइल होने पे ये जो है यहां एक्चुअली इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट मान लिया जाता है। इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट। लेकिन अब ऐसा नहीं है कि इसके बाद इन्वेस्टिगेशन हो नहीं सकता, इसीलिए मैंने कहा there may be a little overlapping as well, क्योंकि 173 सबसेक्शन 8 आप पढ़ेंगे तो वो फर्दर इन्वेस्टिगेशन की बात करता है। 173 पुलिस को प्रिक्लूड नहीं करता है कि क्योंकि उन्होंने ये पुलिस रिपोर्ट फाइल कर दी है वो आगे इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकते, कुछ नए एविडेंसेस मिलते हैं फर्दर इन्वेस्टिगेट भी कर सकते हैं, ये भी दिया हुआ है। तो ऐसा नहीं है कि खत्म मतलब यहां खत्म, कोई ऐसा एकदम हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बट जनरली माना जाता है कि इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होने के बाद ही सेक्शन 173 में जो पुलिस रिपोर्ट है वो फाइल होती है। सो जनरली इन्वेस्टिगेशन यहां मान लिया जाता है, ठीक। अब <clears throat> इंक्वायरी कहां शुरू होती है, यह बहुत अहम क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि इंक्वायरी कहां, क्या कॉग्निजेंस लेने पे इंक्वायरी स्टार्ट हुई है, क्या कॉग्निजेंस लेने पे इंक्वायरी स्टार्ट हुई है?
ये बताइए। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि कॉग्निजेंस लेने पे, मैंने अभी आपको कहा, अच्छा इंक्वायरी आप एक जनरल उसमें क्या समझते हैं, कब इंक्वायरी? जब मजिस्ट्रेट अपना जुडिशियल माइंड अप्लाई करे केस पे, तब इंक्वायरी है। भाई जनरल सेंस में इंक्वायरी कब है? जब मैजिस्ट्रेट अपना जुडिशियल माइंड अप्लाई करे केस के ऊपर, तो इंक्वायरी है वो, इजंट इट? तो जुडिशियल माइंड क्या कॉग्निजेंस लेने पे ही अप्लाई किया? अभी क्या बताया मैंने, कॉग्निजेंस लेना है या नहीं उस पुलिस रिपोर्ट पे, ये भी जुडिशियल माइंड ही है। मैजिस्ट्रेट ये जो दिमाग लगा रहा है कि मुझे कॉग्निजेंस लेना है या नहीं, अकरेंस रिपोर्ट सही नहीं है चंचला इसमें, ये बहुत पहले की स्टेज हो गई, वो तो सिर्फ एक इंटीमेशन है, उस पर वो वैसे भी कुछ कर नहीं सकता अकरेंस रिपोर्ट पे मैजिस्ट्रेट, अकरेंस रिपोर्ट पे मैजिस्ट्रेट वैसे भी कुछ नहीं करता है। तो इंक्वायरी बेसिकली यहां स्टार्ट हो जाती है before cognizance, immediately before cognizance. ये चार्जशीट फाइल होने के बाद जब ये दिमाग मजिस्ट्रेट लगाता है कि मुझे इस पे कॉग्निजेंस लेना है या नहीं लेना है, यहीं से इंक्वायरी स्टार्ट है। यही जुडिशियल माइंड हो गया उसका अप्लाई केस पे, कॉग्निजेंस लें या नहीं लें, तो यही स्टार्ट है। अच्छा, इससे एक, अ, हम जो कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हैं वो ये, क्योंकि अब मैंने कहा कि तीनों में थोड़े बहुत ओवरलैपिंग भी हो सकती है, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ इंक्वायरी शुरू हो चुकी है वैसे तो, लेकिन बाद में कभी ज्यादा और, अ, फर्दर एविडेंस मिल गए तो इन्वेस्टिगेशन भी दोबारा हो जाएगा वहां पे भी, चाहे तो हो सकता है ऐसा, ठीक है। तो ऐसा कोई एकदम फाइन डिवीजन नहीं है, बट एक जनरल डिवीजन इधर पे है। सो इंक्वायरी कहां पे शुरू हो गई? यहीं शुरू हो गई पहले ही। जैसे ही मजिस्ट्रेट ने ये दिमाग लगाया केस में कि मुझे कॉग्निजेंस लेना है या नहीं लेना, यहीं पे आपकी इंक्वायरी शुरू हो गई। और इंक्वायरी खत्म किधर हुई? फ्रेमिंग ऑफ चार्जेस, क्योंकि वहां से फिर ट्रायल शुरू हुई। जैसे ही फॉर्मल फ्रेमिंग ऑफ चार्जेस हुआ उसके बाद इंक्वायरी खत्म, अब क्या चालू है? ट्रायल चालू है। ये डिवीजन है तीनों स्टेजेस का basically, investigation, inquiry and trial. I hope you understood this. बस इंक्वायरी का थोड़ा सा समझ लेना, इंक्वायरी का थोड़ा सा बस आप समझ लें, क्योंकि ये क्या चीज है इंक्वायरी, थोड़ा सा पहले की चीज, मतलब कॉग्निजेंस से ही शुरू नहीं हो रही है। जब जैसे ही उसने ये माइंड अप्लाई किया कॉग्निजेंस लेना नहीं लेना, वहीं स्टार्ट इंक्वायरी आप।
ठीक, तो ये इतना समझ में आया आपको, इन्वेस्टिगेशन, इंक्वायरी, ट्रायल समझ में आया? आ, सजल, बेल के बारे में बात कर रहा हूं, अगला टॉपिक ही मेरा वही है, है ना। अब अपन फिर अक्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे पूरा केस, अब कब अरेस्ट होता, कब बेल ले सकता, कब नहीं, नेक्स्ट मैं वही प्रोसेस आपको पूरा बताने जा रहा हूं, ठीक है। हाँ भाई, तो पहले तो ये बताएं इतना क्लियर है कि नहीं, तो आगे बढ़ूं मैं। इन्वेस्टिगेशन, इंक्वायरी, ट्रायल तीनों स्टेजेस में आपको डिफरेंस थोड़ा सा क्लियर हुआ, कहाँ क्या शुरू हो रहा है, कहाँ क्या खत्म हो रहा है, इन्वेस्टिगेशन कहाँ खत्म हो रहा है, इंक्वायरी कहाँ खत्म, सॉरी इंक्वायरी कहाँ शुरू हो रही है, आ गया ना? यस, ऑल राइट। चलिए, तो अब हम इससे हट के अब हम पूरी चीज को एक अक्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं कि कब वो बेल ले सकता है, कब नहीं, अरेस्ट होने के बाद कितने दिन में उसको मजिस्ट्रेट के पास ले जाएंगे, मजिस्ट्रेट के पास वहां क्या पावर है। अच्छा, इसमें ये तो मैंने सिर्फ आज को, आज आपको एक इंट्रोडक्शन दिया है, अभी इसमें बीच-बीच में बहुत सारी पेचीदा चीजें हैं। जैसे आप एक preliminary इंक्वायरी के बारे में, preliminary इन्वेस्टिगेशन या preliminary इंक्वायरी के बारे में पढ़ेंगे सेक्शन 159 में, वो इधर कहां फिट होगी बीच में। एक preliminary इंक्वायरी अलग है <coughs> 159, तो वो किधर फिट होगी इधर बीच में, उसकी एक अलग कहानी है। अब इसके बीच में से बहुत सारी, ये तो एक जनरल मैंने आपको ओवरव्यू देने के लिए पूरा ये, अ, प्रोसेस बताया है, how it all happens. अब बीच बीच में बहुत सारी चीजें हैं इसमें, पुलिस रिपोर्ट है, उसके बाद एक 172 पुलिस डायरी है, अब, अ, पुलिस जब इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाती है लोगों को वो अलग कहानी है, पुलिस को जो आप स्टेटमेंट देते हैं 162 में उसकी एविडेंशियरी वैल्यू क्या है, वो सब अलग है। लेकिन ये ओवरव्यू, एक ओवरव्यू अगर आपके दिमाग में क्लियर है ना कि क्या चल रही है पिक्चर, तो अंदर की चीजें आपके दिमाग में बैठेंगी। CrPC, एविडेंस, सीपीसी, इनमें प्रॉब्लम ये होती है कि आप एग्जैक्टली वो प्रोविजन तो समझ पा रहे हैं, लेकिन आप उस ब्रॉडर पिक्चर को नहीं देख पा रहे हैं कि ये चल क्या रहा है, इसीलिए समझने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। इसीलिए यहां थोड़ा ढंग से इसको आप पढ़ लें, ये एक ओवरव्यू समझ लो कि क्या चल रहा है। बाकी अब एक एक डिटेल पे तो हम बहुत डिटेल में बात करेंगे, इसीलिए, अ, CrPC में लगभग 35 टू 40 क्लासेस लगती हैं मुझे, है ना, क्योंकि अंदर बहुत सारी चीजें हैं। जैसे मैंने बताया 159 अभी आप पढ़ेंगे, अब वो किधर फिट होगा इसमें आएगा वो भी यहीं पे। अब आते हैं हम अक्यूज्ड के तरफ कि जब एक अक्यूज्ड अरेस्ट होता है, ठीक है, <coughs> अरेस्ट होने के बाद क्या कहानी है। अब देखिए, इन्वेस्टिगेशन शुरू हुआ, पुलिस के पास मान लीजिए एफआईआर आई किसी पर्सन के अगेंस्ट, पुलिस इन, इन्वेस्टिगेशन करती है, जैसे भी इंफॉर्मेशन पुलिस तक पहुंची है, अब वो जाके एक अक्यूज को करते हैं अरेस्ट, ठीक। तो जब भी पुलिस अरेस्ट करती है, यहां से अपन इस प्रोसेस को शुरू करते हैं, अरेस्ट। एक अक्यूज्ड अरेस्ट होता है, पुलिस के पास इंफॉर्मेशन है कि इसने ऑफेंस कमिट किया है। पढ़ क्या रहे हैं हम, पूरा प्रोसेस वो पढ़ेंगे कि कैसे पर्सन अरेस्ट होता है, 24 घंटे में मजिस्ट्रेट के पास ले जाते हैं, वहाँ मजिस्ट्रेट के क्या पावर्स हैं, बेल देनी है, पुलिस कस्टडी देनी है, जुडिशियल कस्टडी देनी है, क्या करना है, वो पूरी कहानी, ये सारा प्रोसेस दिया है सेक्शन 157 में, सॉरी 167 में। सेक्शन 167 में ये पूरा दिया हुआ है, कैसे, कितने दिन की कस्टडी, कौन सी कस्टडी, क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, सारी बातें, ठीक, सारे सेफगार्ड्स दिए हैं regarding arrest of a person. तो देखिए, जब एक पर्सन अरेस्ट होता है, लेट्स से इस डेट पे वो अरेस्ट हुआ, अब जो 24 घंटे हैं वो एब्सोल्युटली पुलिस के हैं। यहाँ से जो आपका 24 आवर्स का जो टाइम है, ये हो गया आपका क्या, 24 आवर्स। अब ये जो 24 आवर्स का ड्यूरेशन है, ये भाई एब्सोल्युटली पुलिस का है, 24 घंटे। अब इधर पे कहानी क्या है कि अगर मान लीजिए इस 24 घंटे में इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुआ पुलिस का, 24 आवर्स में इन्वेस्टिगेशन, और ऑब्वियसली बात है नहीं हो पाता है मेजोरिटी केसेस में, 24 घंटे में अगर आपका इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुआ तो फिर आप क्या करेंगे, मजिस्ट्रेट के पास प्रोड्यूस करेंगे। तो ये बेसिकली है वो 24 आवर्स मैक्स लिमिट है ये, हो सकता आप पहले भी कर दें, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ये मैक्स लिमिट है 24 घंटे की, इससे ज्यादा आप एक अक्यूज को कस्टडी में नहीं रख सकते, है ना, फंडामेंटल राइट भी है ये। तो भाई 24 घंटे का ड्यूरेशन जैसे ही होगा तो फिर किसके पास पहुंचेगा ये, मजिस्ट्रेट। अब इसमें एक कहानी यह है कि मजिस्ट्रेट क्या वो जिसका केस पे ज्यूरिसडिक्शन है या कोई भी मजिस्ट्रेट, बताइए, कोई भी मजिस्ट्रेट या जिसका ज्यूरिसडिक्शन है वही, एनी मजिस्ट्रेट। क्या जुडिशियल और एग्जीक्यूटिव दोनों, क्या एग्जीक्यूटिव के पास भी ले जा सकते हैं या जुडिशियल के पास? एनी एग्जीक्यूटिव के पास <coughs> बस थोड़े से कम पावर्स होंगे एग्जीक्यूटिव के पास। चलिए, तो जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास मान लीजिए आप 24 घंटा कंप्लीट होने पे ले गए, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन अभी कंप्लीट नहीं हुआ, आप लेके गए इसको मजिस्ट्रेट के पास। अब मजिस्ट्रेट के पास पावर है फर्दर कस्टडी देने का। पुलिस कहेगी कि आ, समय सफिशिएंट नहीं था और हमें इन्वेस्टिगेशन करना है अभी और, इसीलिए अक्यूज की कस्टडी चाहिए। अब अगर मजिस्ट्रेट को लगता है कि कस्टडी देनी चाहिए तो वो मैक्सिमम कितने दिन की कस्टडी दे सकता है? तो द आंसर इज 15 डेज। ये सब आपको कहां मिलेगा? सेक्शन 157। ये क्लास कंप्लीट होने के बाद पढ़िएगा, अभी मत पढ़िए। टेक्निकलिटीज में अभी हम बहुत ज्यादा नहीं जाएंगे, जो एक ओवरव्यू है वो बता रहा हूं। तो 15 दिन का समय अब होता है, मजिस्ट्रेट मैक्सिमम दे सकता है कितने दिन की ड्यूरेशन की कस्टडी? 15 डेज, 15 दिन। तो मैक्सिमम 15 दिन की कस्टडी ऑथोराइज करेगा मजिस्ट्रेट यहां। अब सवाल ये आता है कि ये जो 15 दिन की कस्टडी होगी ये कैसी होगी? ये जुडिशियल कस्टडी होगी या फिर ये पुलिस कस्टडी होगी? जुडिशियल या पुलिस? देखिए, पुलिस कस्टडी मतलब जब थाने में पर्सन रहता है पुलिस के पास। जुडिशियल कस्टडी मतलब एक्चुअली वो कस्टडी मजिस्ट्रेट की ही है जो जेल में रखा जाता है। जेल अथॉरिटीज अलग होती हैं, जो इन्वेस्टिगेट करती है थाने की पुलिस वो अलग है और जेल अथॉरिटीज अलग है। तो जुडिशियल कस्टडी मतलब वहां जेल में रखा जाता है, मजिस्ट्रेट अपने घर तो रखेगा नहीं, तो वो जुडिशियल कस्टडी होती है जहां जेल में रखा जाता है, जो डिस्ट्रिक्ट में जेल्स होती हैं वहां, थाने में नहीं रखा जाता। और वो थाने के लॉकअप में जो रखा जाता है दैट इज पुलिस कस्टडी। तो पुलिस कस्टडी या judicial custody, so answer is any, दोनों में से कोई भी दे सकता है, जुडिशियल भी दे सकता है, पुलिस भी दे सकता है। क्या मिक्स दे सकता है दोनों का? कुछ दिन जुडिशियल कस्टडी, कुछ दिन पुलिस कस्टडी, बता सकता है कोई? जैसे मान लीजिए 3 दिन पुलिस कस्टडी, 2 दिन जुडिशियल कस्टडी दे सकते हैं, या 2 दिन जुडिशियल कस्टडी दिन 3 दिन पुलिस कस्टडी, कुछ भी दे सकते हैं। इस 15 दिन में कुछ भी दे सकते हैं, जुडिशियल भी दे सकते हैं, पुलिस भी दे सकते हैं, ठीक। इस 15 दिन में कोई भी कस्टडी दे सकते हैं। अब मान लीजिए इस 15 दिन में भी इनका इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुआ। देखिए, इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होने का मतलब क्या होगा इधर पे? अगर मान लीजिए इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होता है तो पुलिस रिपोर्ट फाइल होगी, या तो चार्जशीट या तो क्लोजर, या तो पुलिस गिव अप कर देगी, हमारे पास एविडेंस नहीं है अक्यूज के अगेंस्ट, तो क्लोजर रिपोर्ट फाइल करेंगे, वही जो अभी पड़ी थी, और या फिर वो क्या करेंगे, चार्जशीट फाइल कर देंगे कि ये, ये चार्जेस हम लगा, और वो पूरा प्रोसेस वैसे ही चालू हो जाएगा। तो 15 दिन में भी इनको समय कम पड़ जाता है, इन्वेस्टिगेशन मान लीजिए कंप्लीट नहीं होता है पुलिस का, फिर से ये मजिस्ट्रेट से बोलते हैं कि अभी कस्टडी एक्सटेंड करनी है, तो अब कितनी कस्टडी एक्सटेंड होगी? क्या अभी और कस्टडी एक्सटेंड हो सकती है? तो बिल्कुल होगी। कितनी होगी और?
कितने दिन? Now this duration will be, अब जो एक्सटेंशन मिलेगा वो मिलेगा इधर 45 डेज और 75 days, it depends on the offence. अगर 10 साल तक पनिशेबल ऑफेंस है तो 45 दिन, 10 से ऊपर है तो 75 दिन। टोटल मिला के, क्योंकि 60 या 90 हो सकती है, ये जो टोटल है, ये जो टोटल ड्यूरेशन है यहां से जो चालू हुआ, ये दिस शुड बी 60 और 90 days. This should be 60 और 90. This total duration should be 60 और 90. I hope you are getting this, क्योंकि 15 दिन आप पहले ही रह चुके हैं, तो अब 60 करने के लिए 45 या 90 करने के लिए 75, बस 15 पहले ही हो चुका। सो ये होगा आगे का प्रोसेस आपका। अब अगर इस ड्यूरेशन में पुलिस का इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो जाता है तो पुलिस रिपोर्ट फाइल होगी। इधर पे क्या फाइल होगा? पुलिस रिपोर्ट। ठीक। और अगर मान लीजिए अभी भी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हो पाता है, अभी भी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुआ, ये 90 डेज या 60 डेज व्हाटएवर कंप्लीट हो गए यहां, अब क्या प्रोविजन आता है यहां पे? तो ये कंप्लीट होने के बाद जो आता है, ये 90 या 60 दिन कंप्लीट होने के बाद, उसे कहते हैं स्टैट्यूटरी बेल। स्टैट्यूटरी बेल या मैंडेटरी बेल। मैंडेटरी बेल मतलब अब बेल देना ही है, as a matter of right claim कर सकता है अक्यूज्ड। यहां एक प्री में क्वेश्चन आता है, whether in case of non cognizable offence can an accused, sorry, can an accused in case of non bailable offence claim bail as a right. क्या राइट की तरह बेल क्लेम कर सकता है नॉन कॉग्निजेबल केस में? तो बिल्कुल, अगर इन्वेस्टिगेशन 90 दिन या 60 दिन में खत्म नहीं हुआ तो ये जो स्टैट्यूटरी या मैंडेटरी बेल है ये बिल्कुल क्लेम होगी। हाँ, बशर्ते वो सिक्योरिटी देने के लिए तैयार हो, जो भी सिक्योरिटी कोर्ट मांग रहा है वो दे, और बिल्कुल बेल मिलेगी इस पीरियड के खत्म होने के बाद, अगर अभी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुआ है, चार्जशीट फाइल नहीं करी है पुलिस ने तो। I hope this is clear. ये भी टाइम ड्यूरेशन खत्म हो गया और इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुआ, चार्जशीट फाइल नहीं हुई, तो यहाँ पे मैंडेटरी बेल मिल जाती है अक्यूज्ड को। <clears throat> सीरियस ऑफेंस की बात करी तो सर 90 दिन, 90 डेज ना उसमें, लेकिन मिलेगी क्योंकि इन्वेस्टिगेशन। अब देखिए अगर ये किस लिए है, to speed up the investigation. Police को अगर कस्टडी चाहिए तो भैया इन्वेस्टिगेशन तेज करें। हाँ, अब इस बीच में एक कहानी ये आती है कि अगर मान लीजिए पुलिस रिपोर्ट फाइल हो जाए, मान लीजिए यहाँ कहीं वो फाइल कर देते हैं, इस स्टेज पे ही यहाँ पे पुलिस रिपोर्ट आ जाती है। अब अगर क्लोजर रिपोर्ट फाइल करते हैं तब तो कहानी बंद हो गई, लेकिन मान लीजिए क्लोजर नहीं, यहाँ पे ये करते हैं क्या, चार्जशीट फाइल। चार्जशीट फाइल कर दी उन्होंने, मान लीजिए थर्टी फिफ्थ डे पे ही कर दी, 15 दिन के बाद कस्टडी फर्दर ली क्योंकि वहाँ इन्वेस्टिगेशन नहीं कंप्लीट हुआ था, और अब इनके पास सफिशिएंट एविडेंस हो गए हैं केस स्टार्ट करने के, तो वो यहीं पे पुलिस रिपोर्ट फाइल कर दें। क्यों? देखिए, क्योंकि 73 सबसेक्शन 8 इस बात का डिक्लेरेशन है कि आप पुलिस रिपोर्ट फाइल कर देंगे तो आपका इन्वेस्टिगेशन का पावर खत्म नहीं हो जाएगा उस केस का, आगे भी आप कर सकते हैं इन्वेस्टिगेट, लेकिन अभी आप इतने सब्सटैंटिव एविडेंस दे दें कि जिसपे केस हो पाए, मजिस्ट्रेट कॉग्निजेंस ले और प्राइमा फेसी डिसमिसल ना हो। वो जो अपन ने पढ़ा था ना कि prosecution list of evidence file करता है केस ओपन करते समय, और फिर वो ये भी बताता है वहीं पे, उसके बाद कोर्ट ये देखता है प्राइमा फेसी एविडेंस देख के जो स्टेट करता है प्रोसिक्यूशन की केस में दम है या नहीं है, तो आगे बढ़ेगा, नहीं तो डिसमिस कर देगा। तो इतने एविडेंस आपको इधर पे जुटा लेने हैं कि केस डिसमिस ना हो प्रोसिक्यूशन को, पुलिस को। तो अगर मान लीजिए यहीं पे चार्जशीट फाइल हो गई, तो फिर क्या अब ये स्टैट्यूटरी बेल आप क्लेम कर सकते हैं? चार्जशीट फाइल हो चुकी है बीच में, अब क्या ये वाली बेल क्लेम कर सकता है अक्यूज्ड? नो, नो, ये खत्म हो जाती है the moment chargesheet is filed. जैसे ही पुलिस रिपोर्ट, वो तो इसीलिए है कि अभी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुआ है तो मिल रही है बेल। अगर यहाँ चार्जशीट फाइल हो गई अब कोई बेल नहीं, ये वाली स्टैट्यूटरी, अब वो नॉर्मल बेल के प्रोविजन में जाना पड़ेगा जो आगे CrPC में दिए, और वहाँ पूरा डिस्क्रिप्शन होता है। नॉन बेलेबल ऑफेंस में कोर्ट का डिस्क्रिप्शन है फिर बेल देना नहीं देना। अब आप मैटर ऑफ राइट नहीं क्लेम कर पाएँगे, हाँ, लेकिन इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुआ है तो 90 या 60 दिन के बाद बिल्कुल आप क्लेम कर सकते थे। तो यहाँ बीच में अगर चार्जशीट फाइल हो गई है, देखिए एविडेंस सफिशिएंट है अगर आपके पास तो आप चार्जशीट फाइल करेंगे, एविडेंस सफिशिएंट नहीं है तो आप क्लोजर रिपोर्ट फाइल करेंगे। I hope this is clear. Is this clear? ये कहानी आपके समझ में आई मैंडेटरी बेल की? अब ये सब आपको 167 में मिलेगा जो मैंने अभी बताया प्रोसेस, ठीक है ना? I hope this is clear. अच्छा, अब इधर पे कुछ टेक्निकल सवाल हैं एक दो, जैसे फॉर एग्जांपल यहां पे मान लीजिए मजिस्ट्रेट से कस्टडी ऑथोराइज तो करा ली आपने पंद्रह दिन या फिर पंद्रह के बाद और, लेकिन पुलिस को एविडेंस सफिशिएंट नहीं लग रहे हैं, वो चार्जशीट फाइल नहीं कर रहे हैं। मान लीजिए यहां पे चार्जशीट फाइल वो नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनको एविडेंस जो है वो सफिशिएंट नहीं लगे अगेंस्ट द अक्यूज्ड, तो वो चार्जशीट फाइल नहीं कर रहे हैं और पुलिस चाहती है अक्यूज को छोड़ देना। एक पर्टिकुलर अक्यूज्ड है उसके अगेंस्ट इनको सफिशिएंट नहीं मिला और इधर पे पुलिस चाहती है उसको कस, अब कस्टडी आपने ली थी इन्वेस्टिगेशन के पर्पस के लिए, पुलिस को लगता है कि छोड़ देना चाहिए, कोई मतलब नहीं है, कोई बहुत ज्यादा सेंस नहीं निकल रहा, और इस पॉइंट पे वो सोचते हैं कि हम छोड़ दें। तो क्या छोड़ सकती है पुलिस अपने डिस्क्रिप्शन पे? क्या पुलिस यहां अक्यूज को छोड़ सकती है? यस, नो, नहीं छोड़ सकती। अगर आपको लगता है कि एविडेंस सफिशिएंट नहीं है तो आप क्या करिए, तो आप क्लोजर रिपोर्ट फाइल करिए ना भाई। अगर आपको लग रहा है नहीं है सफिशिएंट तो आप क्लोजर रिपोर्ट फाइल कर दीजिए उस पर्टिकुलर अक्यूज के कंटेक्स्ट में कोर्ट के सामने, और मजिस्ट्रेट डिसाइड करेगा। छोड़ने का ऑर्डर मजिस्ट्रेट देगा, क्यों? क्योंकि कस्टडी यहां उसने ऑथोराइज करी है। अब मजिस्ट्रेट के ऑर्डर को आप ऐसे ही थोड़ी ना काट देंगे, कस्टडी उससे लेके और आपको आज लगा कि नहीं है सफिशिएंट, छोड़ देंगे। तो भाई वो पागल थोड़ी है, तीन तीन स्टेज के एग्जाम की तैयारी करके जज बना है, कुछ तो इज्जत रखिए उसकी मजिस्ट्रेट की। सो क्लोजर रिपोर्ट का आपके पास ऑप्शन है, आप फाइल करिए, मजिस्ट्रेट को दीजिए, वो बुलाएगा अक्यूज को और छोड़ेगा, क्योंकि कस्टडी आपने मजिस्ट्रेट से ऑथोराइज कराई है। तो अब आप अपने से नहीं उसको छोड़ देंगे कि आपको लगा कि बस हो गया, अक्यूज की आगे जरूरत नहीं पड़नी है तो छोड़ दिया जाए, ये चीज नहीं होगी। I hope this is clear. हाँ, आपको अगर छोड़ना था तो इस ये चौबीस घंटे आपके थे, ये वाले, इसमें आप कुछ भी करिए, <clears throat> दो घंटे में छोड़ दो, तीन घंटे में छोड़ दो, व्हाटएवर, अरेस्ट ही मत करो ना। Arrest is also a discretion, जरूरी तो है नहीं अरेस्ट करना। तो या तो अरेस्ट ही मत करो या इस चौबीस घंटे में आप कर लो आपको जो करना है। एक बार आपने मजिस्ट्रेट से कस्टडी ऑथोराइज कराई है तो फिर चाहे वो पुलिस कस्टडी ही क्यों ना हो, आप खुद से नहीं छोड़ पाएंगे। अब जो होगा वो क्लोजर रिपोर्ट पे होगा। अब आपकी रिपोर्ट फाइल होगी and the magistrate will decide कि क्या करना है उस अक्यूज के साथ। Is this story clear? ये कहानी समझ में आई आपके? ये कुछ बेसिक्स हैं CrPC के जो पिछला अपन ने देखा, इंक्वायरी क्या है, इन्वेस्टिगेशन क्या है, ट्रायल क्या होता है और ये अरेस्टेड पर्सन के साथ क्या-क्या हो सकता है। अब इन सब का एक-एक डिटेल्ड वर्जन हम आगे की क्लासेस में पढ़ेंगे। अभी तो मैंने बस एक ऊपर ऊपर से ओवरव्यू दिया है।
अब बहुत सारी टेक्निकलिटीज हर जगह हैं यहाँ, है ना। क्लोजर रिपोर्ट पे अपनी चीजें, एक मैंने आपको दे ही दिया पढ़ने के लिए, प्रोटेस्ट पिटिशन के बारे में पढ़िएगा तो आगे की क्लासेस में आपको चीजें और रिलेट आप कर पाएंगे। चलिए, I hope this is clear.